Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी कोई अच्छे होंगे। Today we are going to read the second chapter, the adventure of TOTO, that is taken from the book Moments, a help book of supplementary reader in English for class 9. Class 9 की सप्लीमेंट्री बुक से ये चैप्टर लिया गया है, सेकंड नंबर का चैप्टर। इससे पहले के वीडियो में हमने first chapter The Lost Child देखा था। आज हम लोग देखने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं The Adventure of TOTO. ठीक है, The Adventure of TOTO, this is the title of our second chapter. Adventure, what is the meaning of adventure? Adventure means होता है साहसिक कार्य, जोखिम भरे कार्य, ठीक है, या फिर आप इस चैप्टर के अनुसार यदि देखोगे तो शरारती कार्य बोल सकते हो, ठीक है, बदमाशी वाला कार्य बोल सकते हो, ठीक है। एक्चुअली आप वर्ड्स के हिसाब से आप यदि मीनिंग देखोगे तो एडवेंचर मीन्स होता है साहसिक कार्य, जोखिम भरे कार्य, ठीक है। तो यहाँ हमें देखना है कि आखिर ये साहसिक कार्य और जोखिम भरे कार्य TOTO के हैं, ठीक है। तो ये TOTO कौन है, क्या चीज़ है, क्या ये जोखिम भरा कार्य करता है, that we have to read, ठीक है। बिफोर यू रीड में देखिए क्या बोलता है। Have you ever had a baby monkey as a pet? बोल रहा है कभी भी आपने जो है एक baby monkey को पेट के रूप में रखा है, पाला है, ऐसा करके। जनरली ये ऐसा इसलिए पूछा जा रहा है क्योंकि जनरली जो लोग हैं वो पेट एनिमल के रूप में देखोगे डॉग हुआ, कैट हुआ, रैबिट हुआ, इस प्रकार के एनिमल्स जो हैं वो घर में पालतू बनाते हैं, जैसे काउ हुआ, इस ऑक्स हुआ, इस प्रकार के। लेकिन आ, कभी जो है अपने मोंकी को पेट मतलब नहीं बनाया होगा, शायद ही बनाया होगा, या एक दो घर में ही ये सब बनाए जाते हैं। TOTO is a baby monkey. तो यहाँ जो एडवेंचर काम करता है ये TOTO, वो क्या है, baby monkey है, ठीक है, यानी बंदर का बच्चा। Let's find out whether he is mischievous और डोकाइल। तो आइए पता करते हैं, बोलता है, यानी पढ़ते हैं इस चैप्टर में कि आखिर TOTO जो एडवेंचर कार्य करता है, ठीक है, उसी के अनुसार हमें आकलन करना है, पता लगाना है कि उसका जो कैरेक्टर है वो मिस्चीवियस है या डोकाइल का है, ठीक है। मिस्चीवियस मीन्स होता है शरारती और डोकाइल मीन्स अच्छा, ठीक है, सज्जन जिसको बोलते हैं, मतलब अच्छा, सा, शानदार, सीधा साधा, हैंडसम जिसको बोलते हैं, तो वह वो हुआ डोकाइल। और मिस्चीवियस मीन्स हुआ बदमाश, खतरनाक, शरारती, ठीक है, जितने भी खराब नाम लेने हैं आप ले सकते हैं, ठीक है, मिस्चीवियस और डोकाइल। तो that we have to read और that we have to find also. आइए हमें पता भी करना है, ठीक है, कि वो आखिर बदमाश है, मिस्चीवियस, या फिर अच्छा है, docile. Okay, let's start the chapter. Grandfather bought TOTO from a tonga driver. Actually क्या है, ये ग्रैंडफादर जो हैं खरीद के लाते हैं, जो ग्रैंडफादर हैं ये लेखक के ग्रैंडफादर हैं, ठीक है, रस्किन बॉन्ड जो the writer of this chapter, इस कहानी के स्टोरी के जो लेखक है रस्किन बॉन्ड है, तो उनके जो दादाजी हैं, ठीक है, उनके जो दादाजी हैं वो टोंगा ड्राइवर यानी जो तांगा चलाता है, घोड़ा गाड़ी वगैरह, उनसे खरीदा था for the sum of five rupees, ठीक है, कितने में? पाँच रुपये में। सुनकर आश्चर्य होगा नहीं, पाँच रुपये में बंदर खरीद लिया, बंदर का बच्चा खरीद लिया। तो खैर जो भी हो मानना पड़ेगा। The sum of five rupees, पाँच रुपये में लेखक के दादाजी ने एक टोंगा ड्राइवर से TOTO को खरीदा। The tonga driver used to keep the little red monkey tied to a feeding trough and the monkey looked so out of place there. Actually क्या था, वो जो मंकी था जब टोंगा ड्राइवर के पास था, used to keep the little red monkey, ठीक है, बंदर का मुंह देखोगे आप लोग लाल लाल रहता है, तो इसलिए little red monkey word use किया गया है। तो उसे वो टाइट करता था यानी बांध के रखता था टू ए फीडिंग ट्रॉग, ठीक है, आपने मांद देखा होगा या फिर जो गाय बैल को हम लोग चारा देते हैं तो बड़ा सा एक बर्तन रहता है देखोगे, और उसी में भू भूसा हुआ, घास हुआ, कुछ भी इस प्रकार से वो बर्तन में देते हैं, जैसे वो सीमेंटेड भी हो सकता है, ठीक है, या माने कोई भारी धातु वगैरह का भी होता है, तो जिससे वो बांध कर रखा जाता था। तो उसी के विषय में दादाजी बोल रहे हैं looked so out of place there, ठीक है, वो मतलब उस जगह के अनुसार सबकी एक अपनी अपनी जगह होती है ना, किसी को भी कहीं भी बांध दोगे तो वो उस जगह पर शोभा नहीं देगा, ठीक है, इस प्रकार से। जैसे बंदर को मान लो हमने पेड़ के नीचे बांध के रखा है, एक्चुअली बंदर की जगह कहाँ है, पेड़ के ऊपर, ठीक है, डाली में, तो वो वहाँ शो करेगा। तो उसी प्रकार से, लेकिन इसे कहाँ उस चारा जो दिया जाता था जानवरों को उसी मांद में वो बांध कर रखता था। That grandfather decide he would add the little fellow to his private zoo. तो उन्होंने सोचा कि क्यों नहीं इस TOTO को भी रखा जाए अपने प्राइवेट जू में। दादाजी का अपना जो है एक प्राइवेट जू था जिसमें बहुत सारे एनिमल्स और बर्ड्स उन्होंने पाल के रखे थे। वे काफ़ी एनिमल लवर भी थे, शौकीन थे। आप लोग देखेंगे फर्दर पेजेस में आगे में कि कौन-कौन से वो एनिमल्स और बर्ड्स वगैरह थे जो जिनको दादाजी अपने जू में, प्राइवेट जू, उनका खुद का जू में रखे थे। तो वो सोचे कि TOTO को भी वहाँ उस जू में ले जाएंगे तो वो भी जू की शान को, शोभा को बढ़ाएगा, ऐसा करके। Come to the next page, TOTO, ठीक है। Now some introduction related to the TOTO. अब TOTO है तो भाई मंकी है जिसके बारे में चैप्टर हमें पढ़ना है तो थोड़ी बहुत उसका नाक नक्शा हुलिया तो जानना ही पड़ेगा, तो वही इस पैराग्राफ में आपका दिया हुआ है। TOTO was a pretty monkey, बहुत ही सुंदर मंकी है बोल रहा है। His bright eyes sparkled with mischief beneath deep eyes, deep set eyebrows. His bright eyes, उसकी आंखें बहुत ही चमकीली हैं। Sparkled with mischief beneath deep set eyebrows, ठीक है, उसकी घनी घनी भौएं हैं, आईब्रोज मीन्स भौएं, उसकी घनी घनी भौएं के पीछे जो उसकी आँखें हैं वो काफ़ी मिस्चीवियस नज़र आ रही है, मिसचीफ नज़र आ रही है, मतलब शरारती। देखने से आपको लगेगा कि कुछ उसका दिमाग में खुराफात चल रहा है ऐसा करके, इसलिए मिसचीफ वर्ड यूज़ किया गया है, ठीक है। And his teeth which were a pearly white, और उसके दांत कैसे हैं, टीथ पर्ली वाइट, एकदम मोतियों की तरह चमचमाते हुए वाइट, ठीक है। <clears throat> Were very often displayed in a smile, जो अ, अक्सर आपको देखने को मिल जाएगा हंसते हुए, that frightened the life out of elderly Anglo Indian ladies, जो कि उन एंग्लो इंडियन लेडीज़ लोगों को डराने के लिए, उनकी जान लेने के लिए काफ़ी है, ठीक है। आपने देखा होगा बंदर को हंसते हुए किस प्रकार से, अ, मुंह खोल के दांत बड़े-बड़े उसके रहते हैं और वो देख के इस तरह से माने हंसने टाइप का करता है, तो वो एंग्लो इंडियन लेडीज़ को म-, मतलब उनके डराने के लिए काफ़ी है बोलता है। एंग्लो इंडियन लेडीज़ कहने का मतलब वो, अ, भारतीय अंग्रेज महिला बोल सकते हो आप लोग। But his hands looked dried up as though they had been pickled in the sun for many years. लेकिन आप यदि उसके हाथों को देखोगे, ठीक है, तो ठीक उसी प्रकार से देखोगे जैसे पता नहीं कितने सालों से उसके हाथों को धूप में सुखा कर रखा गया हुआ है। ठीक उसी प्रकार से जैसे हम लोग अचार बनाते समय धूप में सुखाते हैं, ठीक है, यहाँ पिकल्ड वर्ड यूज़ किया गया है, ठीक है। तो क्या माने अचार बनाते समय आपने देखा होगा हम लोग जब छत में, अ, धूप में अच-, अ, अचार वगैरह सुखाते हैं तो वो, अ, सिकुड़ जाते हैं, ठीक है, उसी प्रकार से और, अ, काफ़ी टाइट हो जाते हैं। ठीक उसी प्रकार से इसका हाथ भी वैसा था, इसीलिए ऐसा बोल रहा है कि पता नहीं कित-, पत-, कितने दिनों से, कितने सालों से उसके हाथों को धूप में सुखाया गया होगा, ऐसा करके। Yet his fingers were quick and wicked, लेकिन उसके हाथ हथेली वैसी थी, उसके अंगुलियों को देखोगे वो काफ़ी क्विक थी, फुर्तीली थी, एंड विक्ट और शरारती भी थी, मतलब स्थिर नहीं रहती थी, कभी इसको छुओ, कभी ये करो, कभी, अ, मतलब कुछ ना कुछ हरकत करती रहती थी। And lastly and his tail while adding to his good looks, और उसकी यदि पूंछ की बात करो तो वो उसकी गुड लुक्स को और बढ़ाती है, ठीक है। सबकी अपनी अपनी एक, अ, खूबी होती है और फिजिकल अपीयरेंस होता है, ठीक है, जिसमें वो खूबसूरत दिखता है। अब मान लो कोई डॉगी है, कुत्ता है, उसका पूंछ नहीं रहे तो वो कैसा दिखाई देगा, ठीक है। कोई मान लो बैल है, उसके सींग ही नहीं रहे तो वो शोभा नहीं देता है, सुंदर नहीं दिखता है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि पूंछ जो है उसकी गुड लुकिंग में, उसकी खूबसूरती में चार चांद लगा रहा है। और also served as a third hand, और वो उसको एक थर्ड हैंड की तरह भी हेल्प करता है, ठीक है। आपने देखा होगा उसमें, अ, उसकी जो पूंछ होती है बंदर की, वो, वो काफ़ी उसके लिए हेल्पफुल होता है, ठीक है। अ, वो जैसे डाली को पकड़ना या जिस चीज़ पर वो नहीं अपने हाथ उसके पहुंच पा रहे हैं तो पूंछ देखोगे लंबी होती है, तो पूंछों के सहारे भी वो उस जगह तक जो फल दूर में लगे होते हैं वहाँ तक वो पहुंच जाता है।
Inside the paragraph, grandfather believed a tail would add to anyone's good looks. और ग्रैंडफादर का ऐसा मानना भी था कि कोई पूंछ जो है वो किसी भी गुड लुकिंग में वो चार चांद लगा देता है, उसको और बढ़ा देता है। He could use it to hang from a branch, from a branch. वो क्या कर सकता है, उस पूंछ के सहारे किसी भी टहनी से लटक सकता है। And it was capable of scooping up and delicacy. Delicacy मतलब स्वादिष्ट फल वगैरह के लिए वर्ड यूज़ किया गया है डेलिकेसी, ठीक। और वो स्कूपिंग वहाँ तक मतलब अपनी पूंछ को ले जा सकता है, उछल सकता है, वहाँ तक अपनी पहुँच बना सकता है। That might be out of reach of his hands, जो कि उसके हाथों के पहुँच से दूर है या अपने हाथ से वो उस फल तक, उस जगह तक नहीं पहुँच सकता है। Grandmother always fussed when grandfather brought home some new bird और एनिमल। अब ग्रैंडमदर हमेशा जो है वो फर्स्ट रहती थी, मतलब कहने का मतलब फायर, फायर रहती, गुस्सा से आग बबूला रहती थी। जब भी ग्रैंडफादर जो है घर में किसी नए सदस्य को लाते थे, नए सदस्य in the sense for the zoo, zoo के लिए, जैसे कोई बर्ड को उठा के ले आए, कोई एनिमल को उठा के ले आए, तो दादी माँ का गुस्सा सातवें आसमान पर रहता था, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करती थी। So it was decided that Toto's presence should be kept a secret. इसीलिए ये डिसाइड किया गया कि TOTO की उपस्थिति को भी सीक्रेट रखा जाए, क्योंकि फिर वो TOTO को लेकर आएंगे, नया प्राणी देखेगी दादी माँ फिर गुस्सा करेगी, तो इसीलिए उसे सीक्रेट रखा जाए, छुपा कर रखा जाए, ऐसा प्लानिंग किया जाता है। So it was decided that Toto's presence should be kept a secret from her until she was in a particularly good mood. कब तक सीक्रेट रखा जाए? जब तक दादी माँ का गुड मूड नहीं हो जाता है, जब तक वो अच्छे मूड में ना रहे। होता है ऐसा बहुत बार कि आदमी बुरी चीज़ों को भी, बुरी बातों को भी जब अच्छे मूड में रहता है तो अच्छा मान लेता है, मतलब एक्सेप्ट कर लेता है, स्वीकार कर लेता है। Grandfather and I put him away in a little closet opening into my bedroom wall. और इसके बेडरूम के दीवार के सहारे ही ये क्लोसेट था। क्लोसेट मीन्स होता है अलमीरा, छोटा अलमीरा साइज का, उसी में ये लोग बांध के रखते थे। Where he was tied securely और so we thought to a peg fastened into the wall. वहीं पर अलमारी के सामने एक खूंटी था, ठीक है, खूंटी जिसमें हम लोग तार उर बांधते हैं, कांटी टाइप का समझ लीजिए, तो उसी से वो बांध कर रखा गया था, ऐसा बोल रहा है लेखक, ठीक है। लेकिन बोलने के अनुसार क्या हो रहा है कि ठीक है उसे अच्छे से बांध के रखा गया था, लेकिन बोलने के लिए कि उसे बांध के रखा गया था, ठीक है, वो कैसे बोलने के लिए ही है सिर्फ, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट पेज में।
A few hours later, कुछ घंटों के पश्चात, when grandfather and I came back to release TOTO, कुछ क्षण के पश्चात ये दोनों वापस आते हैं उसे रिलीज़ करने के लिए, क्योंकि वो बांध कर रखा गया था तो उसे छुड़ाने के लिए, छोड़ने के लिए आते हैं। We found that the walls which had been covered with some ornamental paper chosen by grandfather, वो वहाँ आपर आकर क्या देखते हैं कि दीवार पर उनके दादाजी ने कुछ सजावटी कागज़ों से, ठीक है, आजकल देखोगे जो आधुनिक घर वगैरह होते हैं तो वहाँ दीवार की सजावट वगैरह के लिए फ़ोटोज़, सीनरी, पिक्चर्स, वॉलपेपर्स वगैरह, स्टिकर्स वगैरह दीवारों पर लगाए जाते हैं। तो वो सारा जो ग्रैंडफादर के द्वारा लगाया गया था वो एकदम ख़त्म हो गया था, सब ख़राब हो गया था। कैसे? Now stood out as a naked brick and plaster, जिस प्रकार से एक नंगी दीवार होती है, देखोगे आपको उसमें ईंटा नज़र आएगा और सीमेंट का प्लास्टरा नज़र आएगा, तो सेम उसी प्रकार से कर दिया गया था। यानी उस बंदर ने नोच नोच के वो सारा स्टिकर जो भी वहाँ पर चिपका हुआ था, पेपर्स वगैरह, गुड लुकिंग के लिए, अच्छा दिखने के लिए, वो सारे चीज़ों को हटा दिया था। The peg in the wall had been wrenched from its socket, और जो खूंटी जिससे ये बांधा हुआ था वो भी उखड़ा हुआ था, वो इधर उधर छटपटाया होगा, उछल कूद किया होगा, जिससे वो खूंटी अलग हो गई होगी। एंड माय स्कूल ब्लेजर, अपने स्कूल ब्लेजर के बारे में बात कर रहे हैं लेखक, यानी समझ जाओ वो उस समय छोटे थे, स्कूल गोइंग बॉय थे। Which had been hanging there was in shreds, और उसका जो ब्लेजर था वो एकदम चिथड़ा चिथड़ा हो गया था, ठीक है, मुंह से, दांत से, आपका नाखून वगैरह से, पैर के पंजों से, हर जगह से वो नोच नोच के एकदम चिथड़ा बना दिया था उसका जैकेट को। I wondered that grandmother would say, ठीक है, वो आश्चर्य कर रहा था कि आखिर दादी माँ यदि ये सब देख लेगी तो क्या करेगी, वो अपने वो तो जान ही मार लेगी, क्योंकि ऐसे भी उससे छुपा कर उसे रखा गया और दादी माँ को यदि पता चल गया कि ये इसका कारनामा है तो फिर वो तो पूरा घर को ही आसमान पर उठा लेगी, सिर पर उठा लेगी। बट ग्रैंडफादर डिडंट वरी, लेकिन ग्रैंडफादर को कोई टेंशन नहीं था, ठीक है, वो तो खरीद कर लाए ही थे, जान रहे थे बंदर है तो भाई अब बंदर शरारत नहीं करेगा, बदमाशी नहीं करेगा तो फिर उसकी क्या बोलेंगे, जो क्वालिटी है मेन वही ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। अब जैसे मान लो कुत्ते डॉगी को आप पालते हो और डॉगी यदि वफादार नहीं होता है तो आपका कुत्ता को पालना बेकार है। तो उसी प्रकार से यहाँ बंदर यदि नटखट बदमाशी नहीं करेगा तो फिर वो बंदर नाम ही क्या। But grandfather didn't worry, he seemed pleased, वो खुश हो रहे हैं विथ टोटोज परफॉर्मेंस, ठीक है, TOTO की हरकत को देखकर वो खुश हो रहे हैं।
He is clever said grandfather. बोले अरे ये तो बड़ा चतुर है, बहुत चालाक है। गिवन टाइम, इसको कुछ समय दे दो। I am sure he could have tied the torn pieces of your blazer into a rope and made his escape from the window. दादाजी बोलते हैं कि निश्चित ये तुमने तुम्हारा जो ये जैकेट का ब्लेजर का चिथड़े उड़ा दिया है, इसको जोड़ के रस्सी टाइप का बना लेगा और खिड़की के सहारे एस्केप फ्रॉम द विंडो, और विंडो से भाग जाएगा बोलता है ऐसा करके। His presence in the house still a secret, उसका प्रेजेंस अभी भी सीक्रेट था, ठीक है, छुपा कर ही रखा गया था। TOTO was now transfer to a big cage in the servants quarter. अब TOTO को ट्रांसफ़र किया जाता है, कहाँ ट्रांसफ़र किया जाता है? एक बड़े केज में, बड़े जगह पर, बड़े स्थल पर, in the servants quarter, servant का क्वार्टर के पास, where a number of grandfather's pets lived very socially sociably together, जहाँ पर ग्रैंडफादर के और दूसरे जो जानवर थे, एनिमल्स वगैरह थे, वे सारे सोशियल सोशिएबली रहते थे, मतलब सामाजिकता के रूप में, मैत्रीपूर्ण तरीके से, इसीलिए सोशिएबली वर्ड यूज़ किया गया है, मतलब सामाजिकता के साथ, मैत्रीपूर्ण भाव के साथ, दोस्ताना व्यवहार के साथ रहते थे। कौन कौन से थे वो जानवर? ए टॉर्टॉइज, कछुआ, ए पेयर ऑफ रैबिट्स, एक जोड़ा रैबिट खरगोश, ए टेम स्क्वायरल, पालतू गिलहरी, and for a while my pet dog, और कुछ समय समय पहले ही इसका या कुछ क्षण पहले ही इसका एक दोस्त बनी थी बकरी, ठीक है। तो ये सारे दादाजी के जू में मौजूद थे। फिर से आप लोग नाम देख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा कि आपसे पूछ सकता है कि दादाजी के जू में कौन-कौन से एनिमल्स वगैरह थे। A tortoise, a pair of rabbits, a tame squirrel and pet goat, ये सब के साथ में सर्वेंट्स क्वार्टर के पास उन्हें भेज दिया जाता है। But the monkey wouldn't allow any of his companions to sleep at night. वो बंदर इतना बदमाश था, इतना शरारती था, इतना मिस्चीवियस था कि रात में इन जानवरों को सोने ही नहीं देता था। हमेशा खुर खार इधर नोच रहा है, उधर नोच रहा है, आवाज़ निकाल रहा है, उछल कूद कर रहा है, सारे जानवरों को परेशान करके रखा हुआ था। किसी को भी रात में चैन से सोने नहीं दिया। So grandfather who had to leave Dehradun next day to collect his pension in Saharanpur. अगले दिन क्या था कि दादाजी को सहारनपुर जाना था। किस लिए सहारनपुर जाना था? अपने पेंशन के लिए, ठीक है, पेंशन के लिए सहारनपुर जाना था। कहाँ से जाना था? देहरादून से जाना था उन्हें पेंशन लेने के लिए। तो जाहिर सी बात है चिंता उनकी बढ़ गई होगी। किस लिए? So he decided to take him along. आप समझ सकते हो रात भर उसने अन्य जानवरों को सोने नहीं दिया, ठीक है, तो ये अच्छी बात नहीं है। रात्रि में सोना एक समय रेस्ट के लिए मिलता है, उसमें भी यदि वो सोने नहीं दे तो वो माने अच्छी बात नहीं है।
So he decided to take him along. इसलिए दादाजी ने सोचा इसको साथ में लेते जाएंगे, क्योंकि यहाँ यदि इसे छोड़ दिया जाए तो ये फिर बदमाशी कर कर के सबकी हालत ख़राब कर देगा। तो हम लोग देख रहे हैं शुरू में जैसा हमें पता करना था कि वो मिस्चीवियस है, बदमाश है, शरारती है या डोकाइल साधु सज्जन टाइप का है वो मंकी। तो अभी तक तो हम लोग देखते आ रहे हैं कि वो मिस्चीवियस ही है, बदमाश। Unfortunately I could not accompany grandfather on that trip. लेखक बता रहे हैं कि दुर्भाग्यवश मैं दादाजी के साथ उस ट्रिप में नहीं जाने सका, कुछ कारण आ गया होगा, कुछ एग्जाम होगा, मे बी उसका टेस्ट वेस्ट होगा कुछ, तो नहीं जा पाया। But he told me about it afterwards. लेकिन दादाजी ने बाद में आकर उसे बताया लेखक को कि आखिर ये TOTO क्या-क्या कारनामा किया है या क्या मुझे इसके चलते झेलना पड़ा, ये सारी बातें। क्या बताते हैं दादाजी कैसे ले गए उसे, पहले तो वो देखिए। A big black canvas kit bag was provided for TOTO. TOTO के लिए एक बड़ा सा काले रंग का black canvas kit bag, canvas kit bag होता है आपका तिरपाल टाइप का या तिरपाल ही समझ लो, मोटा हार्ड कपड़ा जैसा रहता है, चादर टाइप का, मोटा चादर आपने देखा होगा शादी उदी या कुछ भी उस तरह से टेंट वगैरह बनता है तो उसमें उस कपड़े को यूज़ किया जाता है कैनवस को। तो वैसा ही ये मोटा एकदम तिरपाल का बनाया गया एक बैग बनाया गया, बड़ा साइज का थोड़ा। This with some straw at the bottom, और इसके नीचे में कुछ स्ट्रॉ डाला गया, घास फूस पुआल थोड़ा नरम करने के लिए। बिकेम हिज न्यू अबोर्ड, और यही उसका नया अबोर्ड था, मीन्स आवास, उसकी शरण स्थली बोल सकते हैं। When the bag was closed there was no escape, और जब बैग को क्लोज कर दिया गया तो वहाँ एस्केप होने का, वहाँ से बचने का कोई चांसेस नहीं था, वहाँ से भागने का कोई रास्ता नहीं था। TOTO could not get his hands through the opening, और वो अपने हाथों को ओपनिंग तक यानी खोलने की जगह तक नहीं पहुंचा पा रहा था। एंड द कैनवस, ऊपर से जो कैनवस था, was too strong for him to bite his way through, और वो कैनवस इतना मोटा था और इतना स्ट्रॉन्ग था कि उसके दांतों के लिए वो नोच पाना, उसे कुतर पाना, उसे फाड़ पाना नहीं पॉसिबल था। जैसा कि उसने घर में जो दीवार पर वॉलपेपर या स्टिकर्स लगे हुए थे उनको देखा आपने, वो पूरा ख़राब कर दिया था नोच वगैरह के, दांत वगैरह लगा के सारे चीज़ों को रगड़ कर ख़त्म कर दिया था। तो ये बैग उससे मोटा था, इसलिए वो उसे कुछ आ, मतलब बिगाड़ नहीं पा रहा था। And the canvas was too strong for him to bite his way through. His efforts to get out only had the effect of making the bag roll about on the floor or occasionally jump into the air. सिर्फ इतना होता था कि जिस स्टेशन पर था दादाजी थे, तो उस जगह पर इन्होंने बैग में भर के रखा था उसे, उस तिरपाल वाले बैग में, तो वो हमेशा निकलने की कोशिश कर रहा था और उस निकलने की कोशिश में क्या होता, वो बैग से लुढ़क जाता। तो बैग में भरा हुआ कोई जीव रहेगा तो जाहिर सी बात है बैग हिलेगा, वो कभी इधर रोल करता, कभी इधर रोल करता और कभी-कभी उछलने की भी कोशिश करता कि मैं उछल के निकल जाऊंगा बोल के छटपटाने लगता। तो ये जो था एक क्या बन गया था, an exhibition that attracted a curious crowd. एक एग्जीबिशन बन गया था, मीन्स प्रदर्शनी, एग्जीबिशन मीन्स प्रदर्शनी, एक प्रदर्शनी लग गई थी। लोग एकदम आश्चर्य होकर देख रहे थे, अरे इस बैग में आखिर है क्या जो इधर कभी गिर रहा है, कभी इधर गिर रहा है, कभी जमीन से ऊपर उठ जा रहा है। तो पूरी भीड़ वहां जमा हो गई, crowd of onlookers on the Dehradun railway platform. कहाँ पर, किस स्थल पर, देहरादून रेलवे प्लेटफॉर्म पर बहुत लोगों की भीड़ जमा हो गई। TOTO remained in the bag as far as Saharanpur. TOTO bag में ही रहा, कोई मतलब लेखक जान रहा था कि यदि इसे बाहर निकालेंगे फिर ये बदमाशी कुछ करेगा ट्रेन में, तो उसे बैग में ही रखा और एक ही बार सहारनपुर में ही उसका चेन खोला या जैसे भी बंद किया था उसने उसे बाहर निकाला, उसका सिर जो है, उसका सर वो बाहर निकला हुआ था। But while grandfather was producing his ticket at the railway turnstile, TOTO suddenly poked his head out. तभी क्या होता है कि आप भी जब टिकट कटा के रेलवे स्टेशन से निकलते होंगे प्लेटफॉर्म वगैरह से, तो आपने देखा होगा मेन गेट जगह पर आपका टीटी जो रहते हैं, टिकट चेकर वगैरह, वो टिकट की चेकिंग करते हैं। तो ठीक यहाँ पर भी सहारनपुर रेलवे स्टेशन में भी ये जैसे उतरने के बाद जा रहे थे तो टिकट चेकर के पास इन्हें टिकट शो करना पड़ा। तो उसी जगह पर ये जैसे ही रुकते हैं अपना टिकट शो कर रहे होते हैं, तो TOTO suddenly poked his head out of the bag. TOTO अपना मुंडी सर जो है वो तुरंत बैग से निकालता है। And gave the ticket collector a wide grin, और ही करके वो टिकट चेकर को चिढ़ाने जैसा करता है। ठीक है, आपने देखा होगा बंदर हमेशा माने मुंह खोल के दांत दिखाते रहते हैं, तो उसी प्रकार से टिकट चेकर को भी करता है। तो ऐसा किसी को भी चिढ़ाने जैसा करोगे तो उससे तो गुस्सा आएगा ही। The poor man was taken aback, और यहाँ टी टी जो था टिकट कलेक्टर टीसी, उसके साथ भी सेम केस हुआ, उससे भी गुस्सा आया। But with great presence of mind, लेकिन वो काफ़ी शातिर दिमाग का था, बहुत होशियार था वो टिकट चेकर, ठीक है। और उसने तुरंत क्या किया, And much to grandfather's annoyance, grandfather को भी गुस्सा दिलाते हुए, he said, sir you have a dog with you, you will have to pay for it accordingly. अरे सर आपके साथ तो ये कुत्ता भी है, ठीक है। उसी समय बंदर जो है वो अपना सर निकाला था दादाजी के बैग से, तो अरे सर आपके साथ तो ये कुत्ता भी है, इसका भी आपको पेमेंट देना पड़ेगा, you will pay to for it accordingly, तो आपको इसकी कीमत देनी पड़ेगी। ऐसे रेलवेज़ में रूल है कि आप यदि किसी पेट एनिमल को माने रेलवेज़ में सफ़र कराना चाहते हो, एक जगह से दूसरी जगह ले, ले जाना चाहते हो, first of all you have to take permission from the railway authorities. सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, रेलवे अथॉरिटीज़ जो भी हैं उनसे परमिशन लेना पड़ेगा, क्योंकि एनिमल्स आर नॉट अलाउड, ठीक है, वाइल ट्रैवलिंग। उनको ट्रैवलिंग ट्रेन वगैरह के दौरान ट्रैवलिंग में वो अलाउ नहीं किए जाते हैं, इसलिए you have to take permission, आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। और उस परमिशन के अनुसार आपको कुछ चार्जेस पे करने पड़ते हैं। तो उसी लिए यहाँ पर टिकट कलेक्टर उनसे चार्जेस अप्लाई कर रहे हैं कि अरे आपके साथ तो ये कुत्ता भी है, इसका भी आपको पेमेंट देना पड़ेगा। Come to the next page. In vain did grandfather take Toto out of the bag. In vain did he try to prove that a monkey did not qualify as a dog. ठीक है, मतलब in vain did grandfather take Toto out of the bag. ये बेकार है कि TOTO जो है, दादाजी जो है वो TOTO को बैग से बाहर निकालते। In vain did he try to prove that monkey did not qualify as a dog. और ये भी बेकार है उनके सामने प्रूफ करना कि एक मोंकी जो है वो डॉग नहीं हो सकता है, क्योंकि याद कीजिए यहाँ जो टिकट चेकर था वो कैसा ट्रीट कर रहा है TOTO को, एज ए डॉग, एक डॉग की भांति वो उसे ट्रीट कर रहा है कि वो एक कुत्ता है बोल के। अब दादाजी बोल रहे हैं कि ये बेकार है, क्योंकि उस तरह से जब उनका पैसे लेने का मन हो जाता है तो वो देखोगे वो कुछ ना कुछ करके फ़ाइन करके ले ही लेते हैं। आप लोग भी देखे होंगे कुछ, मतलब जैसे बाइक आपकी आप लेकर निकलते होंगे, आपके सभी डॉक्यूमेंट्स क्लियर नहीं है तो कुछ ना कुछ चीज़ में वो माने पैसे ले लेते हैं। जैसे गाड़ी के कागज़ नहीं है, कागज़ है तो लाइसेंस नहीं है, लाइसेंस है तो हेलमेट नहीं है, हेलमेट है तो चप्पल नहीं है, शूज़ नहीं है, बेल्ट नहीं है, ठीक है, कार में है तो सीट बेल्ट नहीं है, कुछ ना कुछ, या फिर बहुत कुछ हुआ तो चलो भाई आपका हवा टायर में जो है वो प्रेशर कम है, तो कुछ बहुत सारे तिकड़म हैं रहते हैं उनके पास। तो सेम उसी प्रकार से तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि दादाजी को ये उनको बतलाना टिकट चेकर को कि ये मोंकी है, डॉगी नहीं है, दैट इज़ इन वेन, वो व्यर्थ है, बेकार है।
और इवन एज ए क्वाड्रप्ट, और ये एक चौपाया है ये भी। TOTO was classified a dog by the ticket collector, क्योंकि टिकट कलेक्टर के द्वारा TOTO को कैसे क्लासिफाइड किया, ये एक डॉगी है, मतलब उन्हें कैटेगरी बनानी पड़ती है कि ये किस श्रेणी में आएगा और ये मतलब किस श्रेणी के तहत इनका चालान वगैरह काटा जा रहा है। तो एक डॉग के, के रूप में उसका चालान काटा जा रहा था। मे बी उनके जो लिस्ट होगा उसमें मंकी का नाम नहीं आता होगा, सिर्फ ये डॉगिस का नाम लिस्ट में होगा। And three rupees was the sum handed over as his fare, और उनसे कितना फाइन लिया गया, तीन रुपये फाइन लिया गया। याद कीजिए दादाजी ने TOTO को एक टोंगा ड्राइवर से पाँच रुपये में खरीदा था। अब उन्हें यहाँ उन TOTO के लिए तीन रुपया एज अ फाइन जो है वो देना पड़ा, तीन रुपये। Then grandfather just to get his own back took from his pocket our pet tortoise. तब दादाजी भी, शुरू में ही हमने देखा कि दादाजी को थोड़ा गुस्सा आ गया था, तो दादाजी क्या करते हैं, वो अपने बैग से अपने पेट टॉर्टोइस को भी निकालते हैं। ये तो हमें भी पता नहीं था कि दादाजी टॉर्टोइस को भी ले गए थे, क्योंकि शुरू में ये बात कही गई कि वो TOTO को ही, मंकी को ही ले जाते हैं, लेकिन वो अपने साथ टॉर्टोइस को भी, कछुए को भी ले गए थे। तो वो गुस्से से क्या करते हैं, अपने पॉकेट से उस पेट टॉर्टोइस कछुए को भी निकालते हैं और कहते हैं टी, टी को, ठीक है, जो टिकट चेकर थे उनको, what must I pay for this since you charge for all animals. वो टिकट चेकर को गुस्से के भाव में कहते हैं कि अच्छा इसका क्या फाइन लीजिएगा, इसका क्या चार्ज लीजिएगा, बोलिए, आप तो सारे जानवरों के चार्ज लेते हैं ना, इसका क्या चार्ज लीजिएगा बताइए, बोलता है। The ticket collector looked closely at the tortoise, और बड़ी गौर से टिकट कलेक्टर जो था वो उस कछुए को, उस टॉर्टोइस को देख रहा है। Prodded it with his forefinger, और अपनी अंगुलियों से उस कछुए को पूरा छू रहा है, निरीक्षण कर रहा है, चेकिंग कर रहा है, ठीक है, ऐसा करके। गेव ग्रैंडफादर ए प्लीज्ड, और थोड़ा सा मुस्कुराता है दादाजी की ओर, एंड ट्रायम्फेंट विक्ट्री, जीत की खुशी में, और बोलता है लुक एंड सेड, ठीक है, वो पूरा अच्छा से निरीक्षण किया, उंगली से छू वगैरह के देखा सब तरफ से। नो चार्ज बोलता है, नहीं नहीं इसका कुछ चार्ज नहीं लेंगे बोलता है, it is not a dog, क्योंकि ये डॉगी नहीं है। दैट मीन्स क्या, वो सिर्फ डॉगी का ही चार्ज ले रहे थे, और दूसरे कोई भी जानवर ले जाओ आप उसका चार्ज नहीं ले लगेगा। हो सके लेखक यदि हाथी ले जाते तो क्योंकि उसको डॉग का ही चार्ज ले जाना था, वो हाथी को भी चार्ज। अब ये मत बोलना कि सर ट्रेन में जो है वो हाथी कहाँ से बैठेगा, ठीक है, बैठ जाएगा भाई, It is not a dog. तो ये डॉग नहीं है, इसका कोई चार्ज नहीं लगेगा, वो भी थोड़ा लाइट सेंस में बोलता है। ये देखिए आपको यहाँ पर सहारनपुर रेलवे स्टेशन का जो है टिकट कलेक्टर और दादाजी यहाँ पर आपको नज़र आएंगे। ये हैं हमारे टिकट कलेक्टर और ये हैं हमारे दादाजी। और यहीं देखो इनके बैग में यहाँ पर है आपका TOTO, mischievous TOTO. इसी की शरारत और ये सब कारनामा है। खैर अभी तो शरारत और कारनामा शुरू नहीं हुआ है, अभी देखिएगा आप लोग। When Toto was finally accepted by grandmother, he has given a comfortable home in the stable. और जब धीरे-धीरे एक ना एक दिन तो बात पता चलनी ही थी, तो ग्रैंडमदर को बात पता चल गई कि यहाँ एक mischievous एनिमल TOTO को भी लाया गया है। तो जब पता चल ही गया तो उसको एक अच्छा खासा रहने का जगह मिल गया। कहाँ मिल गया? स्टेबल में मिल गया। Where he had for a companion the family donkey Nana, जहाँ पर उसको साथी के रूप में एक फैमिली डोंकी मिली जिसका नाम था नाना। क्या नाम था? नाना। याद रखना, नाना नाम था। किसका नाम था? डोंकी का। इससे पहले भी हमें बहुत सारे एनिमल्स मिल चुके थे, ठीक है। टॉर्टोइस था, पेयर ऑफ रैबिट था, गोट था। On Toto's first night in the stable, grandfather paid him a visit to see if he was comfortable. तो क्योंकि स्टेबल पर, अस्तबल में ये उसकी पहली रात थी, तो दादाजी उसे चेक करने के लिए गए कि आखिर वो सही सलामत है, आराम से है नहीं है, इस प्रकार से उसको उनको चिंता हुई तो गए थे वो। To his surprise he found Nana without apparent cause pulling at her halter and trying to keep her head as far as possible from a bundle of hay. आपने देखा होगा कि, अ, जो, अ, डोंकी रहते हैं, जो गधी थी या जो भी एनिमल्स वगैरह रहते हैं, उनके सामने यदि चारा दिया हुआ है, घास हुआ, पुआल हुआ या और भी कुछ भूसा वगैरह हुआ, तो वो उसे खाने के लिए अपना मुंह आगे की ओर बढ़ाते हैं। लेकिन दादाजी ये देखकर हैरान थे कि जो, अ, नाना है वो अपना मुंह पीछे की ओर खींच रही है, यानी आगे जो चारा दिया हुआ है, जो घास फूस दिया हुआ है, उससे वो अपना मुंह हटाने की कोशिश कर रही है, दूर ले जा रही है अपने मुंह को, जैसे, अ, मतलब कुछ खींच रही हो टाइप का, ऐसे करके। तो ग्रैंडफादर सोच रहे हैं क्या हो गया भाई, इसको कुछ नज़र नहीं आ रहा है, काहे ऐसा हो रही है। Grandfather gave Nana a slap across her haunches and she jerked back. तो दादाजी गए पास में उस गधी के और पीछे में जाके थपथपाया, उसे ज़ोर से थप्पड़ मारा, जैसे हम लोग अपने गाय बैल के साथ करते हैं, बकरी वगैरह के साथ, खस्सी वगैरह के साथ, वैसा करके। ड्रैगिंग TOTO विथ हर। तो उससे क्या हुआ, जैसे ही दादा, दादाजी ने अचानक थपथपाया पीछे में, तो वो जो गधी थी, जो नाना थी, वो उछलती है। उछलने के दौरान क्या होता है कि TOTO भी खींचा हुआ चला हुआ आता है, वो भी बाहर आ जाता है। एक्चुअली क्या था, he had fastened on to her long ears with his sharp little teeth. TOTO क्या किया था, उस नाना डोंकी के कानों को अपने छोटे तेज दांतों से पूरा एकदम जोर से चबा के रखा हुआ था। तो जैसे ही दादाजी ने थप्पड़ मारा, पीछे थपथपाया, वो उछली तो TOTO भी एकदम झटका के साथ बाहर आ गया। तो ये सारी करतूत TOTO की थी, वो उसके कानों को जोर से चबा के खींच रहा था, तो उसे दर्द हो रहा था, तो इसीलिए वो घास से अपना मुंह दूर की ओर कर रही थी नाना। नानी नाम रखना चाहिए क्या? नाना नाम रखा है, डोंकी गधी है और नाना नाम रखा है, नानी। खैर ठीक है, नाना ही याद रखिएगा। TOTO and Nana never became friends. अब शुरू में ही दुश्मनी हो गई है भाई, कान किसी का काटोगे तो वो दोस्त तो नहीं ही बनेगा, और यहाँ इन लोगों के बीच भी कभी दोस्ती नहीं हुई बोलता है। A great treat for TOTO during cold winter evenings was the large bowl of warm water. और ग्रेट ट्रीट उसके लिए एकदम बहुत अच्छा शादी पार्टी टाइप का खुशनुमा माहौल हो जाता उस समय, कब? ठंड के दौरान, ड्यूरिंग कोल्ड विंटर, पूरा ठंड के दौरान क्या किया जाता, उसकी evening, winter evenings was the large bowl, उसकी जो विंटर ठंड की, की जो शाम होती थी, बहुत बड़े बॉल में, बर्तन में वार्म वाटर, गर्म पानी दिया जाता था। Given him by grandmother for his bath, उसके नहाने के लिए दादी माँ के द्वारा गर्म पानी दिया जाता था। He would cunningly test the temperature with his hand, then gradually step into the bath, first one foot then the other. और बंदर देखोगे बहुत जल्दी कॉपी करते हैं, तो यहाँ पर ये गर्म पानी को चेक करता था। जिस प्रकार से हम लोग गर्म पानी में नहाते हैं या आप लोग भी नहाते होंगे, तो पहले हम लोग एक उंगली डाल के छू लेते हैं कि आखिर पानी कितना हॉट है, कितना इसमें ठंडा पानी कोल्ड वाटर मिलाने की आवश्यकता है, ठीक है, और या फिर सफिशिएंट है। फिर अपनी हथेली को डुबाते हैं और धीरे-धीरे फिर हम लोग उस पानी का यूज़ करते हैं। तो ये TOTO भी वैसा ही करता है, पहले अपनी उंगली से पानी को चेक करता है, मतलब इसका दिमाग देखो, इसकी बुद्धि देखो। फिर ऐसा करते करते वो अपना पहले एक पाँव अंदर डालता है पानी में, फिर दूसरा पाँव डालता है। ऐसा बोला जा रहा है as he had seen me doing, दादाजी को उसने ऐसा करते हुए देखा होगा, तो वो फट से कॉपी कर लिया कि दादाजी अपने पहले हाथ से छूते हैं तो ये मंकी भी हाथ से छूता है। फिर दादाजी अपना एक पैर डालते हैं पानी में, वो भी अपना एक पैर डालता है, और फिर दादाजी दोनों पैर डालते हैं तो ये भी दोनों पैर डालता है। मतलब कितने जल्दी कॉपी कर लिया उसने, देखो कुछ ही दिनों में। Until he was into the water up to his neck, और जब तक दादाजी को वो देखता कि वो टब में गर्दन तक डूबे हुए हैं, तो ये TOTO जो था ये भी गर्दन तक पानी में अपने आप को डुबा के रखता कोल्ड विंटर इवनिंग्स में। Once comfortable he would take the soap, और इस प्रकार से जब थोड़ा आराम मिल जाता गर्म पानी में तो वो क्या करता, take the soap in his hands और फीट, अपने हाथों और पैरों में साबुन लेता, and rub himself all over. ऐसा करते हुए उसने दादाजी को देखा था, ग्रैंडफादर को देखा था, तो उसी प्रकार से वो करता है, दादाजी की तरह हाथों में पैरों में साबुन वगैरह रगड़ता है। When the water became cold, और जब पानी ठंडा हो जाता, he would get out and run as quickly, वो तुरंत पानी से बाहर आ जाता और इतना तेज़ी से भागता है जितना तेज़ी से वो भाग सकता था, as he could to the kitchen fire in order to dry himself. Kitchen में जाने की कोशिश करता या जाता जहाँ पर आग जल रही होती है और अपने आप को सुखाने की, गर्म करने की कोशिश करता। मतलब दिमाग देखो इसका कितना है। If anyone laughed at him during this performance, और इस दौरान यदि कोई उस पर हंस दिया, उस TOTO पर यदि कोई हंस देता है तो फिर क्या करता है वो, Toto's feeling would be hurt, ठीक है, उसके मनोभाव को ठेस पहुंचती है भाई, उसका जो हृदय है वो दुखी हो जाता है, विचलित हो जाता है, उसे अच्छा नहीं लगता है आपका हंसना, आपका मजाक उड़ाना। And he would refuse to go on with his bath, और यदि आप उसे हंस दोगे या कुछ बोलोगे उस समय तो उसको ठेस पहुंचेगा और वो नहाने से मना कर देगा, ठीक है, रिफ्यूज़ कर देगा। एक बार बोल रहा है, one day Toto nearly succeeded in boiling himself alive, और एक बार तो TOTO अपने आप को जिंदा ही बॉयल कर लेता, ठीक है, गर्म पानी में। कैसे बॉयल कर लेता, अभी आपने देखा यहाँ पर वो किस प्रकार से जो गर्म पानी वगैरह को चेक करता है, फिर उसमें एक पैर डालता है, दो पैर डालता है और इस प्रकार से गले तक डूबा रहता है और ठंड का में गर्मी का मज़ा लेता है। लेकिन यहाँ बोल रहा है कि एक बार वो अपने आप को पूरा बॉयल ही कर लेता है, जिंदा वो भी, तो कैसे, इस पैराग्राफ में आपको देखने को मिलेगा। क्या हुआ था actually, a large kitchen kettle had been left on the fire to boil for tea. Kitchen में एक बड़ा बर्तन में चाय वगैरह बनने के लिए गर्म पानी ये डाला गया था और वो माने आग जल रही थी, वो बॉयल चाय, चाय के लिए पानी था। तो उतने सारे जानवर हैं, दादाजी हैं, दादी जी हैं, बहुत सारे स्टाफ वगैरह होंगे, लेखक भी हैं, तो सबके लिए चाय वगैरह का प्रोग्राम बन रहा होगा, तो चाय पानी जो है वो चढ़ाया हुआ था गर्म करने के लिए। And Toto finding himself was nothing better to do. बंदर देखोगे हमेशा कुछ ना कुछ करने की कोशिश करता है, कुछ ना कुछ नटखटपन करने की कोशिश करता है। शांत साधु जैसा बैठे रहो बोलने से बंदर को नहीं बैठा पाओगे। तो कुछ और अच्छा करने को नहीं मिला बोल के वो क्या करता है, decided to remove the lid. उसने उस लिड को यानी उस ढक्कन को जो पतीला या बर्तन चढ़ा हुआ था चूल्हा पर, उसे हटाता है। Finding the water just warm enough for a bath, पानी को उसी प्रकार से टच करके कोश-, टच करने की कोशिश करता है, टच करता है तो देखता है कि अरे हाँ ये तो नहाने जैसा ही गर्म पानी है। तो ही गॉट इन, वो उसमें घुस जाता है। With his head sticking out from the open kettle, और उस केटली से, उस बड़े बर्तन से उसका मुंडी, उसका सर जो है वो बाहर की ओर निकला हुआ था, यानी वो अपने आप को जैसे नहाने के समय गले तक डुबा के रखता था वैसे वो करता है। This was just fine for a while, चलो ये तो कुछ देर तक ठीक है, पानी चढ़ाया हुआ है, गर्म हो रहा है, नहाने जैसा है तो ठीक है। Until the water began to boil, लेकिन कब तक ठीक है, जब तक कि वो वाटर बॉयल नहीं हो गया, क्योंकि वो तो चूल्हा पर, गैस पर, स्टोव पर चढ़ाया हुआ है, तो पानी क्या हुआ, धीरे धीरे गर्म होने लगा, बॉयल होने लगा। TOTO then raised himself a little, तब गर्म लगने लगा, नीचे से हॉट होने लगा, तो अपने आप को वो, अ, उठाता है, उछलता है। But finding it cold outside, लेकिन बाहर क्या पाता है कि बाहर बहुत ठंड है, यानी बाहर निकलता है तो उसे ठंड लगती है, अंदर घुसता है तो नीचे से हीट लगता है, जलने जैसा, बॉयल होने जैसा। तो क्या करता, sat down again. He continued hopping up and down for some time. कई बार ऐसा, होपिंग मीन्स होता है उछलना, होपिंग मीन्स उछलना, कई बार अप डाउन ऐसे इसी प्रकार से उछलते रहा, बाहर निकलता फिर घुसता, मुंडी बाहर निकलता फिर शरीर को घुसाता, इस प्रकार से कुछ कुछ करता। और मे बी वो शायद निकलने की कोशिश कर रहा होगा लेकिन निकल नहीं पा रहा होगा, क्योंकि बर्तन जो होता है आपने देखा होगा उसका जो सर होता है, गला होता है बर्तन का, वो, अ, पतला होता है थोड़ा, ठीक है, कम चौड़ा होता है। तो मे बी वो घुसने का तो घुस गया उस बर्तन में, चाय के केटली में, लेकिन बाहर नहीं निकल पा रहा हो। अंटिल कब तक वो उसी प्रकार से उछल कूद करते रहा और बॉयल होते रहा और अपने आप को ऊपर ठंडा करते रहा, ठीक है, नीचे से गर्म लगता तो फिर ऊपर उछल जाता, फिर ठंडा होता ना फिर नीचे घुस जाता, ऐसा करके वो उछल कूद करते रहा और बॉयल होते जा रहा था। कब तक? Until grandmother arrived and halted him, जब तक दादी माँ नहीं पहुँच गई देखने के लिए वही चाय बना के नहीं, तो देख रही है वहाँ TOTO, वहाँ चाय में चाय पत्ती की जगह TOTO उबल रहा है, तो हाफ बॉइल्ड बोल रहा है, हाफ बॉयल हो गया था आउट ऑफ द केटल। तो दादी जी ने उन्हें निकाला, नहीं तो वो आज उसका सूप, मोंकी सूप बन गया होता। Then if there is a part of the brain specially devoted to mischief, लेखक बोल रहे हैं कि यदि ब्रेन में कोई ऐसा पार्ट है, खासकर यदि बोला जाए कि वो मिसचीफ के लिए हो, शरारत के लिए हो, ठीक है, दिमाग में बहुत सारे चैम्बर्स होते हैं और ऐसा बोलता है कि वो लेफ्ट पार्ट होता है, राइट पार्ट होता है, एक पार्ट याददाश्त के लिए अच्छा होता है, एक पार्ट जो है आपका, अ, चीज़ों को, अ, इमोशंस के लिए अच्छा होता है। तो ऐसा ऐसा करके काफ़ी सारे वैज्ञानिकों के द्वारा रिसर्च वगैरह भी किए गए हैं। तो लेखक का भी यहाँ पर कहना है कि यदि शरारत कामों के लिए दिमाग में कोई एक भाग होता तो that part was largely developed in Toto. तो बोलता है TOTO में वो भाग, वो हिस्सा काफ़ी ज़्यादा विकसित हुआ होता, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा शरारत करता है। क्या करता था? He was always tearing things to pieces, हमेशा वो चीज़ों को फाड़ चिड़ के बर्बाद कर देता है। टीयरिंग, ठीक है, फाड़ना, पीसेस टुकड़ों में। Whenever one of my aunts came near him, और जब कभी भी मेरी आसपास पड़ोस की कोई आंटी, कोई महिला आती हमारे घर में मिलने या कुछ लेने या बातचीत करने, he made every effort to get hold of her dress and tear a hole on it. वो भरसक कोशिश करता उस महिला तक पहुंचने की और उसके साड़ी, सूट, जो भी सलवार सूट है, उसके कपड़े फाड़ने की कोशिश करता, और जब तक उसके कपड़े नहीं फाड़ देता उसे चैन नहीं मिलता। One day at lunch time, एक बार क्या हुआ, लंच का समय था, a large dish of pulao stood in the centre of the dining table. Pulao का एक बड़ा सा बर्तन, बड़ी फैमिली थी इनकी, तो बड़ा सा बर्तन जो है वहीं डाइनिंग टेबल पर सजा कर रखा हुआ था, जिसमें क्या बना हुआ था, पुलाव। ठीक है, मुंह में पानी आ गया होगा पुलाव का नाम सुनते ही, तो ये पुलाव रखा हुआ था। We entered the room to found Toto stuffing himself with rice. जैसे वे लोग कमरे में प्रवेश किए उस डाइनिंग रूम में कि अब बैठ के खाएंगे, तो देख रहे हैं कि Toto stuffing himself with rice, Toto उस पुलाव को पूरा एकदम ठूस ठूस के खाए जा रहा है, स्टफिंग, ठीक है। माय ग्रैंड मदर स्क्रीम्ड, और दादी माँ चिल्लाती है। And Toto threw a plate at her. दादी माँ जैसे ही चिल्लाई, अरे TOTO ये क्या कर रहे हो बदमाश कहीं कैसे करके, तो TOTO क्या एक प्लेट फेंक कर दादी जी को मार देता है। One of my aunts rushed forward, एक आंटी भी आगे बढ़ी उसको भगाने के लिए, उससे पुलाव बचाने के लिए बोलिए या छीनने के लिए। तो जैसे ही आंटी आगे बढ़ी, and received a glass of water in the face, ठीक है, दादी जी को प्लेट फेंक कर मारा, आंटी जो जा रही थी उसे एक पानी गिलास दे मारा उनके चेहरे पर ही। व्हेन ग्रैंडफादर अराइव्ड, ग्रैंडफादर से डरता था थोड़ा TOTO, जैसे ही दादाजी पहुंचे, Toto picked up the dish of pulao. Toto क्या करता है, उस पुलाव के पूरे डिश को ही, पूरे प्लेट को ही उठा लेता है, एंड मेड his exist, और भाग जाता है थ्रू ए विंडो, एक खिड़की के सहारे। और we found him in the branch of a jackfruit tree. उसके बाद वे उसे कहाँ पाते हैं, खिड़की से भागने के बाद कोई जैकफ्रूट ट्री, जैकफ्रूट ट्री कहने का मतलब कटहल का पेड़, कटहल के पेड़ के टहनियों पर उसे बैठा हुआ पाते हैं। अभी भी the dish is still in his arms, बर्तन वो प्लेट पुलाव वाला उसके हाथों में ही था।
He remained there all afternoon, और मार मार खाने के डर से वो नीचे उतरा ही नहीं। He remained there all afternoon, पूरी दोपहर वो वहीं रहा। Eating slowly through the rice, determined on finishing every grain. धीरे धीरे वो क्या खा रहा है, उस पुलाव को खा रहा है, खा रहा है, खा रहा है, और ऐसे खा रहा है धीरे धीरे कि जैसे कि उसने शपथ खाई हो कि आज एक भी दाना छोड़ना नहीं है, सब खा के रहना है। And then in order to spite grandmother who had screamed at him, और सभी को उसे नीचे से देख रहे थे, चिल्ला रहे थे, उतारने की कोशिश कर रहे थे। और लास्ट में वो क्या करता है, दादी माँ से बदला लेने के लिए, दादी माँ याद करो उस पर चिल्ला रही थी जब वो प्लेट लेकर या शुरू में प्लेट से जो हमला किया था उस समय दादी माँ अभी भी चिल्ला रही थी। Who had screamed at him, he threw the dish down from the tree. वो क्या करता है, प्लेट ऊपर से पेड़ से नीचे फेंक देता है। लो बोल के ऐसे ऐसे प्लेट लाओ, ऐसे बोल रही होगी दादी, चिल्ला रही होगी, ये लो प्लेट, ऐसा करो फेंक दिया। तो क्या होता है, and chattered with delight when it broke into a hundred pieces. Plate उतनी ऊपर से पेड़ के ऊपर से गिरेगा तो जाहिर सी बात है वो कई टुकड़ों में बंट जाएगा। और ऐसा ही हुआ, वो प्लेट गिरी, टूटी, कई टुकड़ों में बट गई और बंदर जो है ही ही करके अपनी स्माइल, प्यारी सी स्माइल देता है दादी जी को, जैसे उसने कितना महान काम कर दिया। Obviously Toto was obviously Toto was not the sort of pet we could keep for long. अब इतना तो तय है कि इन सारी हरकतों को, करतूतों को देखकर आप भी अनुमान लगा सकते हो कि TOTO जो है ऐसा पेट, ऐसा पालतू नहीं है जिसे कि लंबे समय तक रखा जा सके। ठीक है, क्योंकि किसी का भी पेशेंस जवाब दे देगा। क्यों जवाब दे देगा? इवन ग्रैंडफादर रियलाइज्ड दैट, सब कोई तो परेशान थे ही, लास्ट में जो जिस दादाजी को उसकी एक्टिविटीज़ जो हैं शुरू में थोड़ी शरारती और खुश करने वाली लग रही थी, वो भी परेशान हो जाते हैं। We were not well to do and could not afford, बोल रहे हैं हम लोग ये रहेगा तो हम लोग अच्छे से नहीं रह पाएंगे, साथ ही साथ अफोर्ड भी नहीं कर पाएंगे। क्या चीज़ अफोर्ड? अफोर्ड माने वहन करना, सहन करना, वहन नहीं कर पाएंगे। क्या नहीं वहन कर पाएंगे? फ्रीक्वेंट लॉस ऑफ डिशेस, रोज आपका बर्तन प्लेट वगैरह टूटेगा। ठीक है, चीनी मिट्टी के जो बर्तन वगैरह बॉल वगैरह रहते हैं या कांच वगैरह के रहते हैं, ये सब टूटेंगे। आपके डेली क्लोथ्स फटेंगे। ठीक है, डेली आप कपड़ा फटा हुआ मिलेगा तो आप खरीदोगे? ठीक है, डेली कपड़ा खरीदोगे? नहीं। ठीक है, दो महीने में, चार महीने में, छः महीने में इस तरह से कपड़े खरीदे जाते हैं। लेकिन यहाँ डेली इसका कपड़े फाड़ने का काम था, डेली बर्तन तोड़ने का काम था। कर्टेन्स, कर्टेन मीन्स होता है पर्दे, खिड़की दरवाजे पर जो पर्दे टंगे हुए होते हैं उन पर्दों को भी फाड़ देता। एंड वॉलपेपर्स, ये तो आपने शुरू में देखा ही था, दादाजी जो दीवार को सजाने के लिए वॉलपेपर्स, स्टिकर्स वगैरह लगा के इन्होंने रखा था, उन सबको भी वो फाड़ देता था।
तो आदमी कितना सहन करेगा, कोई एक दो चीज़ रहा तो चलो आदमी अफोर्ड कर लिया उस खर्चे को, लेकिन रोज़ प्लेट टूटना, रोज़ कपड़े फाट फाड़ना, रोज़ पर्दों का फाड़ना, वॉलपेपर्स का फाड़ना, और तो और घर का कोई सदस्य जब तक ये TOTO आमने सामने रहेगा, ठीक है, कोई आराम से नहीं रह पाता था, ना आराम से खाने देता था, ना सोने देता था। इवन देखा आपने जब वो सर्वेंट क्वार्टर्स में था, वहाँ पर भी दूसरे जानवरों को वो सोने नहीं देता था। और ये नाना जो डोंकी थी उसका तो कान पकड़ के काट के आप अपने क्या हालत किया था वो देख ही लिया। So grandfather found the tonga driver, तो ग्रैंडफादर को फिर से वो टोंगा ड्राइवर मिले, उन्हें खोजा उन्होंने, and sold Toto back to him, और फिर से उन्हें वो टोंगा ड्राइवर को ही उन्होंने बेच दिया। लो भाई भाई आप अपना जो है मंकी, अपना TOTO को रखो अपने पास, ठीक है, ये TOTO मतलब हम लोग से नहीं संभलेगा, इस TOTO को रखो आप अपने पास। और फिर से उन्होंने वापस उन्हें बेच दिया फॉर ओनली थ्री रुपीज़, ठीक है, तीन रुपये में ही बेच दिया। खरीदा कितने में था? पाँच रुपये में, बेचा कितने में? तीन रुपये में, ठीक है। चलो दो रुपया का घाटा ही सही, और शुरू में उधर तो जो टिकट कलेक्टर फाइन लिया वो तो अलग ही लिया, लेकिन रोज़ रोज़ के होने वाले के नुकसान से ये कमी होगा बोलते हैं। और ये हमारे लेखक जो हैं रस्किन बॉन्ड, देखिए कितनी खूबसूरती से इन्होंने अपने पेट एनिमल एक बार जो उनके दादाजी के द्वारा लाया गया था मंकी, लिटिल मंकी, उसका वर्णन किया है। I hope आपको ये लेक्चर, ये क्लास पसंद आया होगा, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन, और आपको इसकी मीनिंग क्लियर हो गई होगी। और for the next video, for the next class, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN, and please like, share, subscribe our channel and press the bell icon to get all the notifications, ठीक है। और साथ ही साथ लास्ट में एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि आप भी सोच समझ कर ही किसी एनिमल को पेट एनिमल बनाइएगा। Okay, thank you.